सूरकुमार यादो ने जड़ दिया मात्र 25 गेंद में ही सता। सूरकुमार यादो की ये वल्ले वाजी देखर कोई हैरान रह गया। बसर कोई सूरकुमार यादो की तारीफी किये जा रहा है। सूर कुमारियादो की बैटिंग से साउत हफिका के बॉलर्स का बुरा हाल हो गया उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें अगर आप भी हैं सूर कुमारियादो के फैन तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दें दोस्तो इसमें T20 वर्ड कप खेला जा रहा है ये बात तो आप सभी को पता ही होगा और टीम इंडिया ने अभी तक इसमें काफी अच्छा परफॉर्म किया है सभी ही खिलाडियों ने अपना अलग-अलग क्लास दिया T20 वर्ड कप में जो सबसे ज़्यादा भारी पड़े हैं वो है सूर कुमार यादो सूर कुमार यादो की बल्लेवाजी में किसी का मुकाबला नहीं सूर कुमार यादो की बल्लेवाजी हर किसी को पसंद है दोस्तो गेंदबाज में भूने सरकुमार और अरसदीप सिंग ने अभी तक काफी अच्छा किया है और फिराट कोली भे किसी से कम नहीं है दोस्तो आज है भारत और साउथ अपरीका का मैच और आज ही सूरकुमार यादो का जलवा देखने को मिला की वो सूरकुमार यादो के सामने कैसी बॉलिंग करें यह जो 220 वर्ड कफ है काफी ज़एदा पेचीदा होते जा रहा है वो सूरकुमार यादो की बल्लेवाज़ी आने वाले समय में दुनिया के नंबर वन बल्लेवाज बन जाएँगी आज का मैच टीम इंडिया ने काफी अच्छे से खेला हाला कि इस मैच में सारे प्लेयर्स की काफी सांदार पर्फॉर्मेंस रही अर जी सिसाब से टीम इंडिया खेल रहे हुसे T20 वर्ड काफ फाइनल खेलने से कोई भी नहीं रोप सकता आवस T20 वर्ड काफ फाइनल खेलेगी